हेलो दोस्तों आप सभी को हमारे डेली लाइफ डाइटी चैनल पर स्वागत है बने रहिएगा हमारे चैनल पर और विडियो को पूरा देखिएगा विडियो पसंद आएगा तो अधिक दिक लाइक शेयर कर दीजिये गा अगर हमारे चैनल पर आप नए होंगे तो चैनल को अगर वीडियो पसंद आएगा तो अपने दोस्तों प्रिंट तक जरूर से जरूर लाइक शेयर कीजिएगा तो आज हम बनाएंगे यपी बहुत ही श्वादिश्ट और टेस्टी बनता है तो आएए चलिए चलते हैं कीचेन के पाश तो हमने कराही कैस पर चरहा दिया है और तब तक इधर हम प्याज, मिर्ची और टमाटर को बारीक काट लेते हैं इस तरह से बनाने पर बहुत ही स्वादिश्ट और टेस्टी बनता है बच्चे स्याने सब को पसंद आता है तो दोस्तों पसंद आएगा कोमेंट करके जरूर बताईएगा और अब हम इसमें कराही में डाल दिये हैं सर्शोते शाथ में एड़ कर देंगे प्याज और मिर्ची दोनों को पांस से साथ मिनेट हम फ्राई करेंगे गैस को मीडियम फ्लेम रखेंगे ताकि अच्छा से फ्राई हो और इधर तब तक हम यह प्पी को खोल लियें इसमें से हमें जितना बनाना हुआ उस अनुसार्स में बनाएंगे अब टमाटर डाल दिये तो माटर के साथ यह जो मसाला सब है सब को इकठा करके डाल देंगे तब तक टमाटर प्राइब हो रहा है और दोस्तों पसंद आएगा तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा वीडियो तक आगे तक ले जाने कर कोशिश किजिएगा सारे मसाले हम पैकट से निकाल लिए और इस मसाले को डाल देंगे टमाटर के साथ क्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डालेंगे चमच के चौथाई भाग हल्दी डाल दिए और इसको फ्राइब करते हुए देखिए सारा सब ठोकर के कल गया टमाटर और अब इसमें हलकाशा पानी पानी एड कर दिये पानी पुरा डाल लेंगे जिसमें एपी हमको बनाना है जैसे ही पानी उबल गया तो अब हम इसमें यपी को तूर तूर करके डाल देंगे और इसके बाद इसको चला देंगे पानी तो गर्म है यह अपने आप अलग अलग हो जाएगा इसके बाद इस पर हम चीज फिश करके डाल देते हैं इसे बहुत ही अच्छा टेस्ट कहिए या यह जो रेश्पी बनता है भी काफी लजीज बनता है इस टुक्रा चीज का डला गया और इसको मिला दिये तो यह अच्छा से उबल चुका अब इसको गैसे बंद कर दिया गया है बड़तन में परोस्त लिया जाएगा परोस्त करके खाने के लिए बच्चे से आने सबको मिलेगा तो दोस्तों उपर से अब एक चमच घ्षी भी डाल दिये और इसका टेस्ट दोगना हो जाएगा तो दोस्तों हमारा यह पी बन करके प्यार हो चुका है तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए वीडियो के साथ आप अपना प्यार से होख में जरूर दीजिएगा नए होंगे तो जरू से जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा झाल